मैं अरविंद तोमर, आप देख रहे हैं AK kheti jankari YouTube चैनल। किसान भाइयों, आज मैं एक मिर्च के खेत में आया हुआ हूँ। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मिर्च के खेत में किसान मित्रों जो थ्रिप्स वाले पौधे हैं उन्हें किस तरीके से पहचानेंगे, क्योंकि जो थ्रिप्स वाला जो पौधे होते हैं वो हमारे जो मिर्च के फसल में जो मिर्च के पौधे होते हैं उनकी बढ़वार को रोक देते हैं। और थ्रिप्स जो ऐसा कीट होता है किसान मित्रों जिसे आँखों से हम नहीं देख सकते। तो आज की वीडियो में किसान मित्रों हम थ्रिप्स के पौधे किस तरीके से आपके आपके स्वास्थ्य मिर्च है उसमें पहचानेंगे, यह जानने से पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हुए हैं, जिन्होंने इस वीडियो को देख रहे हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें, जिससे आने वाली मिर्च की क्रॉप से संबंधित वीडियो का उन्हें तुरंत नोटिफिकेशन किसान मित्रों मिल सके। और इस वीडियो में हम एक बेस्ट दवा के बारे में बताने वाले हैं जो थ्रिप्स को बहुत ही अच्छे तरीके से कंट्रोल करने का काम करती है तथा हल्के फुल्का वायरस को भी कंट्रोल करने का काम करती है। तो किसान मित्रों, आप देख रहे हैं यहाँ ये जो फसल पूरी देख रहे हैं वो स्वस्थ फसल है। जैसा कि आप दिखाना कैमरामैन, ये जो पूरी स्वस्थ फसल है और बहुत ही अच्छी फसल है इस फसल में। और मैं यहाँ दिखाने की कोशिश करता हूँ तो किसान मित्रों आप देख सकते हैं, ज़रा इधर मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ थ्रिप्स वाले पौधे। तो इसमें जो थ्रिप्स का पौधा है आप देख सकते हैं, ये थ्रिप्स का पौधा है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यह जो थ्रिप्स वाला पौधा है इसमें क्या है, जो पत्तियां हैं वो ऊपर की तरफ मुड़ी हुई हैं और इसमें किसान मित्रों जो पौधे की वो बढ़वार है ऑटोमेटिक रुकी हुई है। और पास में जो स्वस्थ पौधा देख रहे हैं वो स्वस्थ पौधा है, उसकी सारी पत्तियां हैं वो खुली हुई हैं तथा जो आपका थ्रिप्स से ग्रसित पौधा है उसकी जो पत्तियां हैं ऊपर की तरफ मुड़ी हुई हैं। इस तरह के किसान मित्रों आप पर आपकी मिर्च की क्रॉप में पौधे दिखाई दें तो आप समझ जाएंगे कि ये थ्रिप्स वाले पौधे हैं। किसान मित्रों ये थ्रिप्स वाले पौधे अगर हमारे खेत में जब थ्रिप्स ये मिर्च के पौधे पर लग जाता है तो ये मिर्च के पौधे की बढ़वार भी रोक देता है। मिर्च के जो पौधे हैं किसान मित्रों उसकी ग्रोथ भी रुक जाती है। मिर्च भी किसान मित्रों बहुत कम इन पौधों पर देखने को मिलती है तथा यह जो पौधा है वो छोटा रह जाता है और उसकी बढ़वार भी बहुत कम देखने को मिलती है। पास में जो पौधा देख रहे हैं उसकी बढ़वार एक ही दिन के जो पौधे गड़े हुए हैं उसकी बढ़वार देख सकते हैं तथा उसकी शाखाओं को देख सकते हैं। और पास में जो पौधा है इसकी बढ़वार भी कम हो रही है तथा इसका जो पौधा है उसकी ग्रोथ भी बहुत कम देखने को मिल रही है। इस तरह की कंडीशन देखें तो अगर हम दवा की जब हम बात करें तो इसको कंट्रोल करने के लिए वायो जो आपको इंसेक्टिसाइड है सुपर एग्रो इंडस्ट्रीज कंपनी का सुपर क्लियर, इसे 10 एम एल प्रति टंकी के हिसाब से अगर स्प्रे के रूप में प्रयोग कर देते हैं तो यह जितने थ्रिप्स वाले किसान मित्रों पौधे हैं वो हमारे मिर्च की क्रॉप से ठीक हो जाते हैं। तथा इन्हें समय रहते हुए अगर हम कंट्रोल कर लेते हैं तो किसान मित्रों यह आपके ठीक हो जाते हैं। जब ये भयंकर रूप ग्रस्त कर लेता है तो किसान मित्रों यह वायरस में भी तब्दील हो जाता है। तो किसान मित्रों हमें क्या करना चाहिए, पहले ही इस जो मैंने बायो फफूंदी नाशक बताया आपको सुपर क्लियर 10 एम एल प्रति टंकी के हिसाब से इसका प्रयोग इन थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। अगर रासायनिक केमिकल की जब हम बात करें तो रासायनिक केमिकल में आपको फिप्रोनिल 80 परसेंट डब्ल्यू जी फॉर्म में आता है, उसे आप दो ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से अगर आप स्प्रे के रूप में प्रयोग कर देते हैं तब भी ये जो थ्रिप्स वाले पौधे हैं वो किसान मित्रों जो थ्रिप्स है आपके जो मिर्च की खेत से किसान मित्रों कंट्रोल हो जाता है। और यह जो आपका फिप्रोनिल अस्सी परसेंट डब्ल्यू डी जी है वो मार्केट में आपको बायर कंपनी का जंप नाम से मिल जाएगा तथा यह धानुका कंपनी का भी आपको डिफेंट नाम से किसान मित्रों आपको मार्केट में मिल जाएगा। किसान मित्रों अगर आप बायो इंसेक्टिसाइड का अगर प्रयोग करना चाहते हैं तो आप सुपर क्लियर का प्रयोग सक, कर सकते हैं। अगर केमिकल का प्रयोग करना चाहते हैं तो आप फिप्रोनिल अस्सी परसेंट डब्ल्यू डी जी दो ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से आप थ्रिप्स कंट्रोल करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें और इसी तरह से और मिर्च के क्रॉप से संबंधित सुझाव जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, फिर मिलता हूँ।